It is easier to enunciate information from a written word than from an archaeological source. तो मैंने आपको बताया कि जो एंशिएंट पीरियड था तब बुक्स वगैरह जैसे कॉपीज वगैरह नहीं होती तो इन्फॉर्मेशन जो है वो हमें आर्कियोलॉजिकल सोर्स से मिलती है। जैसे तब की जो बिल्डिंग्स हैं, कॉइन्स हैं, उन, उनसे हम पता लगाते हैं कि तब लोगों का रहना सहना कैसे था। लेकिन मॉडर्न पीरियड या मेडिवल पीरियड सॉरी जब आया तो थोड़ी सी बुक्स वगैरह के ऊपर भी काम लिखा जाने लगा, कॉपीज के ऊपर भी। तो तब जो लिखा हुआ काम है, मतलब जो लिखी हुई चीज़ें हैं, उनसे हमें हिस्ट्री के बारे में या लोगों के बारे में पता लगाना थोड़ा सा आसान होता है, ईजियर होता है। आर्कियोलॉजिकल सोर्स कौन कौन से हैं? The archaeological sources include buildings, paintings, coins, inscriptions, etcetera. A great many buildings were constructed during the medieval period, such as Qutub Minar, Red Fort in Delhi, Buland Darwaza, Fatehpur Sikri near Agra and Charminar in Hyderabad. तो काफ़ी ज़्यादा बिल्डिंग्स पुरानी बनी हुई हैं, उनसे भी हमें पता चलता है कि लोगों का रहना सहना कैसे था। जैसे कुतुब मीनार रेड फोर्ट जो है ये दोनों ही दिल्ली में है, बुलंद दरवाज़ा फतेहपुर सिकरी में है, आगरा के पास ही फतेहपुर सिकरी है, और चार मीनार जो है वो हैदराबाद में है। अब इन बिल्डिंग से हमें पता चलता है कि लोगों का रहना सहना कैसे था। ये आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस हैं, आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हैं। Inscriptions on buildings have helped in ascertaining, ascertaining dates of history. जो उनके ऊपर बिल्डिंग्स के ऊपर इंस्क्रिप्शंस लिखी हुई हैं उनसे हमें हिस्ट्री के बारे में काफ़ी पता चलता है। Similarly inscriptions on coins, copper plates, rocks, pillars have helped to ascertain dates and historical developments. ठीक है, तो जो इंस्क्रिप्शंस के ऊपर, जो कॉइन्स के ऊपर भी इंस्क्रिप्शंस बनी हुई हैं, शिलालेख बने हुए हैं, कॉपर प्लेट उस ज़माने की जो मिलती है हमें, रॉक्स जो उस ज़माने की मिलती हैं या पिलर्स उस ज़माने के मिलते हैं, उनसे हमें हिस्ट्री के बारे में काफ़ी कुछ पता चलता है, तब के लोगों के बारे में काफ़ी कुछ पता चलता है। देखो, जब तो मेडिवल पीरियड आया एंशिएंट पीरियड के बाद, तब तो बुक्स भी काफ़ी आ गई, जैसे रामायण, महाभारत, ये कई बुक्स जो हैं वो आ गई, तो लिखे हुए सोर्स से तो ज़्यादा अच्छी तरह पता चल गया। लेकिन जो पुराने ज़माने हैं उनमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस थे, वहाँ पे हमें पिलर्स वगैरह से जो लिखा हुआ तस्वीरें बनी हुई थी वहाँ से देखकर पता चल जाता था। तो जैसे ये देखो, ये बुलंद दरवाज़ा है, ठीक है ना, बुलंद, बुलंद दरवाज़ा मैंने अभी बताया फतेहपुर सिकरी में, आगरा के पास ही। इसी तरह ये कुतुब मीनार में है, कुतुब मीनार है दिल्ली में, ये कुतुब मीनार है, ठीक है, और ये बुलंद दरवाज़ा। उसके बाद archaeology is a specialized science dealing with the material remains of the past civilization. Archaeology में हम पास्ट सिविलाइजेशन, पुरानी सभ्यता के बारे में पढ़ते, पता चलता है हमें आर्कियोलॉजी से। The people who study such old material remains are called archaeologist. जो लोग, देखो पिलर के ऊपर जो तस्वीरें बनी हैं, उन तस्वीरों को देखकर हर कोई तो नहीं ना उनके बारे में पता लगा सकता कि तब के लोग कैसे रहते थे, क्या करते थे वगैरह वगैरह। इस तरह कॉइन्स के ऊपर जो तस्वीरें बनी हैं उनको देखकर हर कोई नहीं पता लगा सकता। ये आर्कियोलॉजिस्ट का काम है। आर्कियोलॉजिस्ट जो है वो मतलब इस मायने में स्पेशलाइज्ड लोग होते हैं जिनको ये पता चल जाता है कि मतलब तब के लोग कैसे रहते थे। उसके बाद literary sources. A lot of information about the medieval period is derived from literary sources. Medieval period के बारे में हम, हमें लिटरेरी सोर्सेज से पता चल जाता है, जो लिखे हुए सोर्सेज हैं। मेडिवल पीरियड मैंने आपको बताया, तब जैसे कॉपीज वगैरह का आविष्कार हो गया थोड़ा सा, तो वहाँ पे जो लिखी हुई चीज़ें हैं, बुक्स हैं तब के ज़माने की, तब से हमें पता, काफ़ी पता चल जाता है। तो तब क्या क्या लिखा हुआ, विच कंप्राइज ऑफ बायोग्राफीज लिखी हुई है रूलर्स ने, रूलर्स की, किसी कई, कई लोगों ने, ऑटोबायोग्राफी, कईयों ने अपनी ऑटोबायोग्राफी भी लिखी है, मतलब अपनी स्टोरी अपने आप ही लिखी है। Chronicles, letters, records, poetry, travelogues and other works. जैसे घूम कर आते थे ह्यानसोंग जो है, जैसे चाइनीज था, वो जब घूम कर आया तो उसने सारा कुछ अपनी, अ, मतलब डायरी में लिखा। वो जब डायरी का पता चला तो आर्कियोलॉजिस्ट के पास आया, तो तब उनको पता चल गया कि इन्होंने कैसे कैसे आविष्कार किए, कैसे कैसे घूमने गए, या तब जो है लोग कैसे रहते थे। Let us understand that the printing press had not yet been invented, so the copies of works were made by hand. उन दिनों प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार नहीं हुआ था, तो हाथ से लिखी हुई कॉपीज से ही हमें पता चलता है। The people who made copies from manuscripts were called scribes. वो जो लोग मतलब मैन्युस्क्रिप्ट से कॉपीज बनाते थे, मतलब लिखते थे जो लोग, उनको स्क्राइब्स बोलते थे, स्क्राइब्स, ठीक है। Since copying by hand is a difficult task, we find some changes in different copies by same writer. This has sometimes resulted in ambiguity. देखो, अब कई बार ऐसे होता है कि जो एक आदमी ने लिखा है और जो दूसरे आदमी ने लिखा है एक सभ्यता के बारे में, लोगों के बारे में, वो डिफरेंट है। तो इससे ये कंफ्यूजन कई बार क्रिएट होती है, पर तब भी काफ़ी कुछ हमें उस बात से पता चल जाता है। एम्बिग्यूटी का मतलब होता है not clear. तो हमारी जो ज्ञान है थोड़ा सा, वो पूरा क्लियर नहीं होता, पर तब भी काफ़ी हद में हमें पता चल जाता है। Some of the important biographies, autobiographies, chronicles, travelogues, paintings to the medieval period are as follows. अब कौन-कौन सी बायोग्राफीज या ऑटोबायोग्राफीज हैं ये देखो। Number 1, biography and autobiographies.